कॉंग्रेस के अंतर से आरी अंतरकला की खबरों पर दिग्विजय सिंग के नए बयान ने विराम लगा दिया है दिग्विजय सिंग ने कहा कि कॉंग्रेस में सभी एक जुठ है जनता मध्विदेश में बदलाव चाहती है कॉंग्रेस के अंदर बड़े नेताओं के भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है इस तरह की खबरें बिछले कई दिनों से आम हो रही थी पर अब कॉंग्रेस के वरिष नेता दिग्विजय सिंग ने अपने बयान से साफ कर दिया है कि कॉंग्रेस के अंदर सब कुछ ठीक है दि दिविजे सिंग ने कहा कि वो दतिया जाएंगे और नामांकन पत्र जमा करने के दौरान कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्याशी राजिंद्र भारती के साथ मौझूद रहेंगे दतिया में नरुत्तम मिश्रा के खिलाफ जनता का रोश है मैं तीस तारीक को दतिया जा रहा हूँ दतिया में नरुत्तम मिश्रा जी के खिलाफ जनता में जो रोश है मैं वहाँ जाकर कॉंग्रेस पार्टी के उम्मीद्वार का जब पर्चा भरेगा तो मैं उनके साथ रहूँगा इसलिए साथियो इन ब्रामक पचारों से दूर रहें कॉंग्रेस पार्टी में सब लोग एक है एक जो टहें जनता जो बदलाव चाहती है उसी बदलाव के लिए हम जनता से अपील करते हैं और ये भी एक बात समझने की है कि एक तरफ जनबल है कॉंग्रेस के साथ दूसरी तरफ धनबल है भाचपा के साथ और धनबल का उपयोग वे जूटी खबरे चपवाने में उपयोग कर रहे हैं ये पुरानी इनकी रण नीती रही है इन सब को समझते हैं इस प्रदेश में दो ही दल हैं मिशेशकर मद्पदेश में या तो सरकार कॉंग्रेस की बनेगी या भाचपा की बनेगी ये चोटे-चोटे दलों की कोई सरकार बनने वाली नहीं है इसलिए मेरी सभी मनदाता भाई और बहनों से प्रातना है कि वे इनके जहासे में ना आए बदलाव जनता है और बदलाव तभी होगा जबकि 20 साल के कुशासन वो दूर करते हुए कांग्रिस का शासन लाएं और कांग्रिस के शासन में कमलाजी के नित्वत में हम लोग सब मिलकर काम करें यह हम लोगों के लिए एक हमारा वचन है वचन बद्ध है हम लोग सब मिलकर काम करेंगे और भाश्पा को हराएंगे जन्वल जीतेगा धन्वल हारेगा धन्यवाद अबी शोर में दब जाते हैं कई बार असल मुद्दे अंसुरा किया जाता है जन्ता की आवास स्वागत की बंदनवारों के पीछे का सच शलन्यास के पत्थरों से पत्थराई आखों की हकीकत हमारे साथ दखल न्यूस पर आप देख रहे है दखल न्यूस स्वाँ